आपके पास realme का कोई भी स्मार्टफोन है और आप जानना चाहते हैं realme स्मार्टफोन में जो ऐप है, ऐप का डाटा जो है क्लियर कैसे करें या फिर कैच कैसे करें, ऐसा हो इससे होता क्या है, सारी चीज़ें इस वीडियो में डिस्कस करूंगा। डाटा क्लियर और डाटा कैच से क्या होता है, इसका मतलब क्या है और आप कैसे कर सकते हैं realme के किसी भी ऐप का, किसी भी realme के स्मार्टफोन में ऐप का, ठीक है। तो इस वीडियो को अभी तक आपने एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर देना है, क्योंकि मैं हमेशा आपके लिए हेल्पफुल वीडियो लेके आता रहता हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे कोई भी ऐप्स हो सकता है, उस पर आप लॉन्ग प्रेस करेंगे और वहाँ पे एक ऐप इन्फो की सेटिंग खुल जाती है, उस पर आप टैप करेंगे और ये सीधा यहाँ पे लेके आ जाएगा, यानी कि ऐप इन्फो के अंदर। तो यहाँ पे स्टोरेज यूज़ पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको मिलेगा डाटा क्लियर और डाटा कैच। तो डाटा कैच करने से क्या होगा, जो भी ऐप है उसने बैकग्राउंड में जितना भी डाटा ले लिया होगा वो रन कर रहा होगा, वो कैच हो जाएगा तो आपकी रैम है वो हट जाएगी, ठीक है। यानी कि रैम जो भरी हुई है वो खाली हो जाएगी और आपका ऐप अच्छे से वर्क करेगा और फ़ोन पर भी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, ठीक है। और दूसरा होता है यहाँ पे क्लियर डाटा। देखो क्लियर डाटा करने से क्या होता है, आपका ऐप है वो सेटअप है वो उसका डाटा है वो डिलीट हो जाएगा, यानी कि हट जाएगा, ठीक है। जैसे कि मैं क्लियर डाटा पे क्लिक करूँगा, ये वार्निंग देता है, this app this app's data will be permanently deleted, this includes file setting database and other app data, ठीक है। यानी कि अगर आप इसका डाटा क्लियर करेंगे तो आपने जो भी उसमें सर्च किया होगा, जो कुछ भी होगा, ठीक है, वो हट जाएगा, ठीक है। जैसे कि व्हाट्सअप का आप कर रहे हैं तो व्हाट्सअप के अंदर आपको फिर से लॉगिन होना पड़ेगा, उसका जो भी डाटा कैच वगैरह है, डाटा है, जो भी चैट ठीक है, सब डिलीट हो जाएगा, ठीक है। तो आपको डाटा क्लियर तभी करना है जब आपको उसकी सारी चीज़ें आपकी पता हो, तब आपको करना है। कैच आप कर सकते हैं किसी भी ऐप का, ठीक है, कोई प्रॉब्लम भी नहीं आएगी।